घर में फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। घटना के समय युवक ड्यूटी से घर पहुंचा था और देखते ही देखते परिजनों ने उसे फांसी के फंदे पर लटका हुआ पाया। शव को पोस्टमार्टम के लिए फिलहाल बीके अस्पताल में भिजवा दिया गया है। परिजनों के विलाप करते हुए नजारा बल्लभगढ़ के हरिनगर विहार का है। युवक ने फांसी का फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। चंद्रशेखर नाम का युवक आज शाम को ड्यूटी से घर लौटा था और उसके बाद वह काम करने लगा।
कुछ नहीं, ये पाँच बजे आए ड्यूटी से ने अब ये दारू पिए थे।
जी। हाँ।
अभी इनने जाने कि अंदर जे सोए गए, ये कपड़ा धोने लगे और थोड़ी देर बाद देखे तो देखे का अभी फांसी लगाई ली इनने।
हाँ। जी। जी।
हाँ, बस इतने ही इनका हुआ और कोई लड़ाई दंगा कुछ नहीं।
क्या नाम है इनका?
चंद्रशेखर।
तो कितने समय से यहाँ पे रह रहे थे?
यहाँ काफ़ी समय से रह रहे, कमरा तो अभी लिया फिलहाल में चौदह पंद्रह साल हो गए लेते।
तो।
फांसी लगाने की सूचना पाकर मौके पर पहुंची रिश्तेदार मंजू की माने तो अभी कुछ दिन पहले ही मृतक किराए पर आया था और फांसी लगाने के कारणों का उन्हें भी नहीं पता। उनके सामने किसी तरह का कोई झगड़ा या विवाद नहीं हुआ था। वहीं हरियाणा पुलिस के सब इंस्पेक्टर पन्नालाल की माने तो चंद्रशेखर मूल रूप से इटावा का रहने वाला है और चाय की दुकान करता था। पुलिस की माने तो चंद्रशेखर मानसिक रूप से परेशान चल रहा था।
ये था जी चंद्रशेखर, पिताजी का नाम आत्मज। ये पीछे है इटावा का रहने वाला, यहाँ रहता है इसमें सुभाष कॉलोनी में। इसके एक हाथ कटा हुआ था राइट, और जिस कारण बता रहे हैं जो परिवार वाले के ये डिप्रेशन में रहता था, कोई काम करता था चाय का, तो इस कारण इसने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। ये दुकान से आया था अभी थोड़ी देर पहले पाँच बजे करीब, पाँच साढ़े पाँच बजे, और आके घर में अकेला बढ़ के और जो पंखे का हुक है उसमें वो बांध के मफलर और अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली।
पुलिस की तरफ से किस प्रकार की कार्रवाई अब की जा रही है?
पुलिस की तरफ से अब डेड बॉडी यहाँ से लेके और मोर्चरी।